दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं टीम इंडिया दूसरे Test मैच में जीते तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, शुरू हो चुका दूसरे टेस्ट का भीषण घमासान टॉस जीतकर रोहित ने किया बल्लेबाजी का फैसला। फिर रोहित और यशस्वी के बल्ले ने मचा दिया कोहराम तो आखिर कितना हो गया भारत का स्कोर? किस खिलाड़ी ने ठोका तूफानी शतक? कौन सा बल्लेबाज खेल रहा है? कितने रनों पर कौन सी टीम है किस पर हावी? आखिर किस मैदान पर खेला जा रहा है मुकाबला? क्या बारिश एक बार फिर बनने वाली है इस मैच में विलेन? इस मुकाबले की एक एक लाइव अपडेट तो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि कौन सी टीम ये दूसरा Test मैच जीतने में कामयाब हो जाएगी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका ने भारत को सेंचुरियन में खेले गए पहले टेस्ट में हरा दिया। इस जीत के साथ अफ्रीकी टीम ने सीरीज़ में एक शून्य की अजय बढ़त बना ली है। पहले टेस्ट में भारतीय टीम को पारी और बत्तीस रन से हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद आईसीसी ने एक और झटका देते हुए स्लो ओवर रेट के लिए भारतीय टीम को दो अंक काट लिए। हार से टीम इंडिया विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 से 25 चक्र की अंक तालिका में पाँचवें स्थान पर लुढ़क गई थी। वहीं आईसीसी के दो अंक काटने से टीम इंडिया एक स्थान और लुढ़क कर छठे स्थान पर पहुँच गई। ये फैंस के लिए सबसे बड़ा झटका इसलिए भी था क्योंकि रोहित की कप्तानी में टीम इंडिया पहली बार पारी के अंतर से टेस्ट हारी है। सेंचुरियन टेस्ट में भारतीय टीम तीन दिन भी नहीं टिक सकी। इसके बाद अब टीम इंडिया का कारवां दूसरे Test मैच के लिए केपटाउन के न्यूलैंड्स में पहुँच चुका है, जहाँ टीम इंडिया के लिए करो या मरो की चुनौती आन पड़ी है। केपटाउन के इस मैदान पर टीम इंडिया का रिकॉर्ड बेहद खराब रहा है। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच केपटाउन के न्यूलैंड्स स्टेडियम में कुल छह मैच खेले गए हैं, जिनमें से भारतीय टीम को एक भी मैच में जीत हासिल नहीं हुई। ऐसे में अब देखना होगा कि टीम इंडिया इस मैच में अपना पहला Test मैच जीत पाती है या नहीं। हालाँकि Rohit Sharma की अगुवाई में टेस्ट सीरीज़ खेलने आई टीम इंडिया को उम्मीद थी कि इस बार भारतीय टीम साउथ अफ्रीका में पहली बार टेस्ट सीरीज़ जीतेगी, लेकिन सेंचुरियन में मिली हार के टीम इंडिया का सीरीज़ जीतने वाला सपना तोड़ दिया है। लेकिन इस टीम के पास अभी भी इस सीरीज़ को ड्रॉ करने का विकल्प बचा हुआ है। आप ये मैच अपनी टीवी स्क्रीन पर स्टार स्पोर्ट्स के चैनल पर देख सकते हैं और वहीं इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करके करने के लिए आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सहारा लेना पड़ेगा, जहाँ पर बिल्कुल मुफ़्त में इसके मैच को दिखाया जा रहा है। लेकिन टीम इंडिया की जीत में अफ्रीका के अलावा एक और कंडीशन बाँध खड़ी हुई है और वो है बारिश। जी हाँ दोस्तों, सेंचुरियन की तरह ही केपटाउन में भी बारिश होने की संभावना है। मौसम रिपोर्ट के अनुसार बारिश होने की संभावना लगभग पच्चीस प्रतिशत है और हल्की फुल्की नहीं बल्कि बहुत तेज बारिश के आसार है, जो बल्लेबाजों के लिए और चुनौती पेश करेगा। तेज हवाओं के बीच गेंद हवा में और अतिरिक्त हरकत करेगी, यानी कि यह चुनौती तो और भी मुश्किल हो जाएगी। तो वहीं अफ्रीका भी टीम इंडिया को क्लीन स्वीप करने के इरादे से नज़र जमाए बैठी है। तभी तो सभी परिस्थितियों को मद्देनजर रखते हुए भारतीय कप्तान Rohit Sharma के लिए टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला बिल्कुल सही साबित होने वाला है, जहाँ पर एक बार फिर से रोहित और यशस्वी अपने बल्ले से टीम इंडिया को तूफानी शुरुआत दिलाने के लिए तैयार रहने वाले हैं, जहाँ इन दोनों का बल्ला चलना बेहद ज़रूरी है। तो वहीं ViratKohli से भी करोड़ों भारतीय फैंस एक बार फिर शतक की उम्मीद लगाए बैठे यानी कि यह देखना बेहद दिलचस्प रहेगा कि कौन सा खिलाड़ी इस मैदान में शतक लगाने में कामयाब हो पाता है। हालाँकि उनके लिए यह चुनौती बिल्कुल भी आसान नहीं है। दोनों टीमों के पास जहाँ क्वालिटी खिलाड़ी हैं, जो इस मुकाबले को और भी रोमांचक बना देता है। अब जरा इन इस बार दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन पर नज़र डालते हैं तो जहाँ अफ्रीका के कप्तान बबुमा चोट के चलते एक दूसरे टेस्ट से बाहर हो चुके हैं। ऐसे में उनके स्थान पर मार्क्रम को कप्तानी सौंपी गई तो वहीं उनकी गैर मौजूदगी में अफ्रीका का बल्लेबाजी क्रम Aiden Markram, Tristan Stubbs, Dean Elgar, Keegan Petersen और टॉनी डे जॉर्जी जैसे खूंखार खिलाड़ी से सजा हुआ है।
ऑलराउंड डिपार्टमेंट में उनके पास मार्को जॉनसन और नांदे बर्गर जैसे प्रतिभावान खिलाड़ी हैं तो वहीं गेंदबाजी में भी जेराल्ड कोएट्ज़ी और कगीसो रबाड़ा भारतीय खिलाड़ियों पर बिल्कुल भी रहम नहीं करेंगे। ऐसे में टीम इंडिया के लिए चुनौती बिल्कुल भी आसान नहीं होगी, जहाँ टीम इंडिया भी कई बड़े बड़े बदलावों के साथ उतरने वाली है। अगर भारत की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो Rohit Sharma और यशस्वी पारी की शुरुआत करेंगे तो मध्यक्रम की ज़िम्मेदारी शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर और के राहुल के मज़बूत कंधों पर सौंपी गई है। ऑलराउंड डिपार्टमेंट की कमान RavindraJadeja और रविचंद्रन अश्विन को दी जा सकती है तो वहीं तेज गेंदबाजी क्रम में JaspritBumrah के साथ मोहम्मद सिराज और मुकेश कुमार अफ्रीकी बल्लेबाजों पर चढ़ाई करने के लिए तैयार हैं। जी हाँ दोस्तों, भारत की प्लेइंग इलेवन भी बेहद खतरनाक है, यानी कि यह मुकाबला तो रोमांचक होने वाला है, लेकिन अब आपको क्या लगता है कि इस दूसरे Test मैच को जीतने में टीम इंडिया कामयाबी हासिल करेगी या नहीं? अपनी कीमती राय नीचे comment बॉक्स में ज़रूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।